Hello everyone, welcome back to my channel. मैं सुषमा आपका अपनी रसोई में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ गर्मियों में दिमाग और शरीर को ठंडा रखने के लिए यह हेल्दी बादाम कुल्फ़ी। इसकी रेसिपी बहुत ही इजी और सिंपल है और घर पर ही रखे सामान से यह बहुत ही टेस्टी कुल्फ़ी बनकर तैयार हो जाएगी। आज की बादाम कुल्फ़ी की रेसिपी हम शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको अगर मेरी यह रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। बादाम कुल्फ़ी के लिए हम सबसे पहले एक बाउल में आठ से दस बादाम को थोड़ा सा पानी डालकर इन्हें लगभग आधा या एक घंटे के लिए पानी में सोक करके रख देंगे। ऐसा करने से बादाम के ऊपर की ये जो स्किन है वो आसानी से अलग हो जाएगी। बादाम को पानी में भिगोए हुए लगभग एक घंटा हो गया है और ये देखिए, ये पहले से फूल भी गए हैं और अब हम इनकी स्किन को भी आसानी से अलग कर पाएंगे। मैंने सभी बादाम से इसकी ऊपर की स्किन को अलग कर दिया है। अब हम इनको इस ग्राइंडिंग जार में डालकर इसमें लगभग दो से चार टेबल स्पून दूध ऐड करके इसका एक बारीक सा स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चलिए मैं इसे मिक्सी में पीस लेती हूँ। बादाम का स्मूथ सा पेस्ट बनकर तैयार है। चलिए इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल सॉफ्ट है और बादाम भी इसमें अच्छी तरह से घुल गए हैं। अब इसे मैं एक बाउल में डालकर साइड में रख दूंगी और इसे हम थोड़ी देर के बाद यूज़ करेंगे। अब गैस पर एक पैन रखेंगे। आप किसी भी बर्तन का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसमें लगभग दो कप दूध ऐड करेंगे। आप कच्चा या रखा हुआ कैसा भी दूध इस्तेमाल कर सकते हैं और गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। गैस की फ्लेम को हम हाई रखेंगे और दूध में एक बॉईल आने का इंतज़ार करेंगे। ये देखिए, दूध में उबाल आ गया है और अब गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे। और अब इसमें दो मिनट के बाद हम आठ से दस केसर के पेटल्स डालेंगे और एक चौथाई टीस्पून elaichi powder भी ऐड करेंगे। इससे कुल्फ़ी में टेस्ट और खुशबू दोनों ही अच्छे आते हैं। और अब दो मिनट के बाद इसमें हम आलमंड पेस्ट ऐड करेंगे।
और इसे कंटिन्यूसली दो से चार मिनट चलाएँगे। चार मिनट के बाद फ्लेम को लो करेंगे और अब एक बाउल में लगभग फोर टेबल स्पून या टू टेबल स्पून नॉर्मल दूध ऐड करेंगे और इसमें one table spoon custard powder डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना पड़े। और अब इसे हम सारे दूध में लो फ्लेम पर ही धीरे धीरे ऐड करेंगे और साथ में मिक्स करते रहेंगे ताकि इसमें दूध में कोई लम्स ना पड़े और यह तली पर भी ना चिपके। और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप चीनी। मैंने यहाँ पर चीनी अकॉर्डिंग टू बैटर ली है। आपको कम मीठा पसंद है तो आप कम चीनी का इस्तेमाल करें, वरना आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। इसमें चार से पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसको पकाएँगे और साथ ही इसकी जो ये खुरचन साइड में जम जाती है, इसे भी स्पून से खुरच कर इसमें ऐड करेंगे और कुल्फ़ी में मिलाते रहेंगे। इसी से कुल्फ़ी का जो बैटर है वो क्रीमी बनकर तैयार होगा। आप देख पा रहे होंगे कि बैटर पहले से क्वांटिटी में लगभग एक चौथाई रह गया है और साथ ही यह पहले से गाढ़ा भी हो गया है और इसके जो बुलबुले हैं वो भी मोटे मोटे गाढ़े हो गए हैं और इसे पकते हुए लगभग चार मिनट हो गए हैं। गैस की फ्लेम को अब ऑफ़ कर देंगे और इस बैटर को हम नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर ही ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद यह और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो चलिए इसे ठंडा होने देते हैं। कुल्फ़ी बैटर पूरी तरह से ठंडा हो गया है और आप देख पा रहे होंगे यह बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है और इस बैटर को कुल्फ़ी मोल्ड्स में फिल करेंगे। मैंने यहाँ पर प्लास्टिक की कुल्फ़ी मोल्ड्स लिए हैं। आप चाहें तो मेटल के मोल्ड्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर पेपर कप का भी आप यूज़ कर सकते हैं। सभी मोल्ड्स फिल हो गए हैं। ऊपर ढक्कन से इन्हें क्लोज करेंगे।
और इस बाकी बचे हुए बैटर को मैं इस पेपर कप में डालकर ऊपर से फॉइल लगाकर इसे कवर कर दूँगी और इन दोनों को लगभग आठ से नौ घंटे के लिए फ्रीज में जमने के लिए रख दूँगी। कुल्फ़ी को जमते हुए आठ से नौ घंटे हो गए हैं, इन्हें अब मोल्ड से निकाल लेंगी। ये देखिए कितनी परफेक्ट टेक्सचर में और बहुत ही क्रीमी सी आलमंड कुल्फ़ी बनकर तैयार हुई है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी थी। और इस पर कुछ कटे हुए बादाम डालेंगे और अब आप इसे सभी फैमिली मेंबर्स के साथ इंजॉय कर सकते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Good bye, see you again.